हे दोस्तों, investing ka commando इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं आपको आज एक फ्रेंड ने पूछा था कि सर कमेंट में कि बताइए कि सर जो कि एक कंपनी के बारे में उन्होंने पूछा था, उस कंपनी के बारे में आप आगे बात करूँगा। वो आप पूरी तरीके से आपको उस कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर आप मेजरली एक बात जान लीजिए, मैं आपको यह एक एक खास बात बता रहा हूँ इस वीडियो में, आप यहाँ पर पूरे आपके लाइफ करियर में इंपॉर्टेंट रह जाएंगी, क्योंकि आप यहाँ पर दे, देख लेना, हर कोई, मैं आपको बार बार कहता हूँ, हर कोई जो भी बड़े इन्वेस्टर होते हैं सबको क्या करते हैं लोग, उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। उनसे उनको फॉलो कर कर हमें फॉलो करना है, बट इतना ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है कि उनके जो भी शेयर है वो हमने परचेस करना। आप यहाँ पर Rakesh jhunjhunwala, राधा किशन दमानी, विजय केडिया और दूसरे भी जितने भी इन्वेस्टर इंडिया में, तो उनको ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। उनके जो शेयर है उन्हों उन्होंने जो परचेस करते हैं उनको डायरेक्टली आप यहाँ पर परचेस मत करना, क्योंकि मैं आपको आगे बात बताता हूँ उनके बारे में क्या इम्पैक्ट होता है और किस तरीके से जो हमारे जो हमारे कितना लॉस हो सकता है और जो हमारी लॉस एक्सेप्ट करने की कितनी एबिलिटी होती है वो भी देख लेते हैं। तो इसलिए बात करता हूँ, आज अच्छा टॉपिक है, उसके साथ साथ एक शेयर के बारे में बताता हूँ और वो भी पेनी स्टॉक है, मीन्स ग्यारह रुपये पर चलता है। तो ग्यारह रुपये का शेयर है, आप इन्वेस्ट करने के लिए अच्छा है या नहीं है उसके बारे में सब कुछ बातें हम यहाँ पर स्टार्टिंग से जान लेते हैं। चलिए तो पहले मैं आपको बात बताता हूँ उस शेयर के जो नाम है उसके शेयर के बारे में। prozoneintushare, Prozone यहाँ पर property से रिलेटेड और आपको Prozone मॉल पता होगा। आप यहाँ पर जान लेना, महाराष्ट्र के जो औरंगाबाद है उस सिटी में बड़ा सबसे बड़ा Prozone मॉल ओपन किया है। मध्य प्रदेश में है, यूपी में है, राजस्थान में, जयपुर को है, सब तरफ जितनी भी लार्ज कैपिटल सिटी होती है उन सिटियों में इस कंपनी के मॉल्स है। तो यहाँ पर मेजर ये ध्यान रख लेना, एक कंपनी में आपको यहाँ दिखाता हूँ, सब कुछ कंपनी के बारे में बताता हूँ। तो आपको जितना भी इसके बारे में स्टडी करना है वो स्टडी कर लेना और ख़ुद के बेसिस भी यूज़ करना। यहाँ पर मेरा काम है आपको पूरी तरीके से कंपनी का जो फंडामेंटली एनालिसिस कर कर दिखा देना। तो यहाँ पर आप पूरे तरीके से ऐसा ब्लाइंडली इन्वेस्ट करने के लिए मत सोचिए, यहाँ पर सब कुछ कंपनी के बारे में पहले जान लीजिए। चलिए बा, बात कर लेते हैं कंपनी के बिजनेस के बारे में और सब कुछ। यहाँ पर आपको दिखता होगा कंपनी की जो प्राइस है वो ज़्यादा कुछ इसमें अपडेट नहीं दिखता है इस कंपनी के जो शेयर में और कुछ नहीं। यहाँ पर आप देख लेना, आपको है रिटर्न जैसे वैसा दिख जाएगा और कंपनी का शेयर यहाँ पर मैं आपको मैक्सिमम चार्ट दिखाता हूँ, देख लीजिए कितने रुपए पर चलता था ये, लगभग साठ रुपये पकड़ लीजिए, साठ रुपये पर चलता था, ग्यारह रुपये पर आ गया। ऐसी क्या रीज़न है, जो भी इतने जो शेयर होते हैं ना वो नीचे आ जाने का एक रीज़न होता है, जो उनके अंदर कोई गड़बड़ हो या कोई इशू चल रहा हो। इसके साथ साथ कंपनी का जो बिजनेस मैनेजमेंट है वो चल रहा नहीं वो अच्छा। तो यहाँ पर आप यहाँ पर सोच लेना, जो शेयर साठ रुपये पर चल रहा था वो ग्यारह रुपये पे कैसे क्यों आ गया। कंपनी में ऐसा जो जितने भी कंपनीज में आप बोलते हैं ना अंडर वैल्यूड कंपनी, हम बोलते हैं under valued, under valued, under valued वो प्रॉब्लम में होती है कंपनी तब अंडर वैल्यूड होती है। और कुछ कुछ कंपनी ऐसी होती है कि उनके ऊपर बड़ी प्रॉब्लम चलती है, उनका मैनेजमेंट में कोई प्रॉब्लम होती है, अलग दूसरे अलग अलग प्रॉब्लम्स अवेलेबल होते हैं।
यहाँ पर फर्स्टली हम देख लेते हैं कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन। फाइनेंशियल पोजीशन इस कंपनी को उतनी कुछ खास नहीं दिख रही है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। ओपनिंग इनकम दिख जाएगा बट रेवेन्यू में निगेटिव दिख रहा है, थर्टी टू परसेंट का निगेटिव यहाँ पर दिख रहा है। साथ साथ आप यहाँ पर ओपनिंग इनकम में भी देख लेना, आपको यहाँ पर नेगेटिव दिख रहा है, जो ऊपर का इम्पैक्ट ही नीचे हो जाता है। आप यहाँ पर कॉमर्स डिपार्टमेंट से होता है आपको समझ जाएगा। साथ साथ आप यहाँ पर prozone मॉल की जो साथ साथ इस कंपनी का जो बिजनेस है वो है prozone मॉल के साथ साथ जो है रिटेल रियलिटी रियलिटी सेक्टर में जो कि है आप सभी को पता है, जो कंपार्टमेंट होते हैं जैसे कि हाउस बेचने का और जो प्लॉटिंग होती है वो बेचने का खरीदने का काम इस कंपनी का बिजनेस है मेजर। यहाँ पर आपको स्क्रीन पर भी दिखाता हूँ, कंपनी ने यहाँ पर मैं पढ़ के देखा हूँ तो इसके ऊपर कंपनी ने दो से तीन बार तो खुद का नाम ही चेंज किया है। यहाँ पर पहले देखने ला, यहाँ पर क्या था, intu properties P I C ये नाम था, बाद में से कैपिटल शॉपिंग सेंटर किया, बाद में से यहाँ पर कंपनी ने नेम यहाँ पर लिबर्टी इंटरनेशनल पी एल सी किया, बाद में से चेंज कर कर नेम क्या किया कंपनी ने, यहाँ पर कैपिटल कर्टिस प्रॉपर्टीज़ किया, और बाद में से और चेंज कर कर क्या नाम किया 2013 में कंपनी ने, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा चेंज कर कर यहाँ नाम पर रख दिया कंपनी ने जो है अभी का जो into properties P I P L C P L C यहाँ पर आपको दिख जाएगा। देख लीजिए इतने बार कंपनी ने नाम चेंज कर लिया है, इसलिए आपको यहाँ पर यहाँ पर देख लेना चाहिए कंपनी का बिजनेस किस तरीके के है। यहाँ पर आपको मैं आपको कुछ खास बातें इस कंपनी के बारे में बताता हूँ। इस कंपनी के बारे में मुझे आप जितनी भी स्टडी करने के लिए इन्फॉर्मेशन थी वो उतनी जितनी भी मैं फ्लुएंटली आपको बताता हूँ और जो अच्छी तरीके से हमें स्टडी करने के लिए अवेलेबल होता है वो कुछ ही मटेरियल यहाँ पर अवेलेबल नहीं हो, मिला नहीं इस कंपनी के बारे में। और कंपनी का देख लेना तो कंपनी में कोई उतना खास इंटरेस्ट मत दिखाना, क्योंकि इस कंपनी के जितने भी शॉपिंग सेंटर्स है, डेवलपमेंट जो जितना बताते हैं, ये लंदन के बेसिस लंदन स्टॉक एक्सचेंज पर भी लिस्टेड है ये कंपनी। साथ साथ इस कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है वो उतना कुछ बढ़िया दिख रहा नहीं है। आप यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं या आपको लॉन्ग टर्म की इन्वेस्ट करना है तो आप देख सकते हैं। बट यहाँ पर जो मैं आपको बार बार कहता हूँ कि आपके पैसे आपको ऐसी तरीके से लगाना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ और आपको एक बार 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 बता रहा हूँ कि आगे एक बात करूँगा वो आपके जो लाइफ करियर में अच्छा खासा इंपॉर्टेंट रखेगी। तो यहाँ पर आप देख लेना और इस शेयर के जो देख लेना सबसे लो प्राइस कितनी है, सात रुपये। मीन्स ये पेनी स्टॉक बन चुका है। मैं आपको एक बात बता देता हूँ नॉलेज की, जो दस रुपये के नीचे जो शेयर चलते हैं उनको पेनी स्टॉक कहते हैं। और इसका हाईएस्ट प्राइस देख सकते हैं तीन तैंतीस रुपये का चल रहा था, चलेगा आगे कितना पता नहीं है। और कंपनी के जो बिजनेस मॉडल है उसके अंदर भी कुछ और मैनेजमेंट में कुछ उतनी खास खासा दम नहीं दिख रहा है। यहाँ पर आप कंपनी का जो मार्केट कैप देख लेना, मार्केट कैप कितना है, कितना है यहाँ पर एक सौ अस्सी करोड़ के आसपास, एक सौ अस्सी करोड़ का यहाँ पर कंपनी का मार्केट कैप है। कंपनी पर बारह करोड़ का डेप है यहाँ पर, और कंपनी के सेल्स ग्रोथ में कुछ अच्छी खासी ग्रोथ दिख रही है। बट मुझे तो investing से रिलेटेड कुछ अच्छा आपको इस कंपनी में मुझे नहीं लग रहा है। बट आपको इन्वेस्ट करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह रुपये का शेयर है, कोई ज़्यादा पैसे नहीं है, लेकर देखना है और आपको लर्निंग पर्पज़ रखना है तो आप इसके पचास एक शेयर लेकर देख लेना, आपको पता चल जाएगा कंपनी की क्या खासियत होती है और पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट करने का क्या हमें फ़ायदा या कुछ नुकसान भी हो सकता है उसके बारे में। इसलिए बार बार मैं पेनी स्टॉक तो बताता नहीं मेरे वीडियो पर, अच्छे बिजनेस होते हैं वही बताता हूँ। यहाँ पर रियलिटी आपको दिख रहा होगा रियलिटी सेक्टर और कंस्ट्रक्शन सेक्टर से रिलेटेड कंपनी के बिजनेस है। और ये मॉल बनाने का काम करती है, जो मॉल बनाने का, इनका मॉल भी खुद का मॉल भी बनते हैं और उन्होंने लोगों के मॉल भी बना के देते थे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर कुछ मेजर कंपनी के जो एन एस की वेबसाइट पर दिखा देता हूँ, ये कंपनी कभी डिविडेंड नहीं देती। तो मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर मैं आपको ऐसा एक शेयर बताता हूँ जो तीन रुपये पर है, पर वो डिविडेंड अच्छा खासा देता है। क्यों? क्योंकि जो कंपनी को अर्निंग होगी वो शेयर होल्डर का बेनिफिट करेगी। इस कंपनी की अर्निंग ही ज़्यादा दिखती नहीं तो कंपनी बेनिफिट कैसा करेगी शेयर होल्डर का। इसलिए कह रहा हूँ ज़्यादा इंटरेस्ट मत दिखाना इस शेयर पर। यहाँ पर इस कंपनी का हाई और लो के बारे में तो मैंने पहले बात कर दी है। बाद में यहाँ पर आपको आज की डिलीवरी दिखाता हूँ। इस कंपनी की एक ही डिलीवरी नहीं है आज। यहाँ पर ये जो कंपनी को अच्छी कंपनी होती है उसकी डिलीवरी ज़्यादा लोग उठाते हैं, इसलिए कह रहा हूँ इस कंपनी पर ज़्यादा हम ध्यान नहीं देना चाहिए। और आपको लगता होगा मैं आपको आगे बात कर रहा हूँ उसके बारे में आप फोकस कर लेना, एक बात अच्छी को अच्छी और इम्पोर्टेंट बात बताने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो देखना, आपको अच्छा खासा पता चल जाएगा किस बारे में बात कर रहा हूँ मैं। और आपके मैं आपको बार बार रिकमेंड कर रहा हूँ कि ये बात आपको ज़िंदगी में अच्छी खासी काम आएंगी। और यहाँ पर आप देख लेना सेबी के यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस अपडेट आ चुकी है इस कंपनी के बारे में, आप यहाँ पर एन एस ई की वेबसाइट पर पढ़ भी लेना। यहाँ पर आपको कुछ एक दो ओपन करके दिखाता हूँ, देख लेना। Prozone into the properties limited has inform has the exchange regarding the disclosures under the regulations. यहाँ पर एक्ट बता दिया है सेबी ने। कुछ इसको इसलिए बताता हूँ मेरे चैनल को अच्छे खासे और जो भी वीडियो होते हैं उसको पूरा देखना। आपको जितनी बातें बताता हूँ आपको प्रूफ के साथ बताता हूँ। यहाँ पर अपडेट्स देख लेना जो सेबी गवर्नमेंट की है, मीन्स सिक्योरिटी एक्सचेंज के है, तो उनके जो गाइडलाइंस आती है वो अच्छे नहीं रहते। गाइडलाइंस आना और उनके जो इशू क्रिएट होना बोले तो कंपनी की जो बुरा वक्त चालू हो गया, ऐसा हो जाता है। कंपनी में कोई इंटरनल और एक्सटर्नल इशू हो सकते हैं, आप खुद ही देख लेना, आपको अच्छा खासा इंटरेस्ट होता है। और इस कंपनी के प्रॉफिट में ग्रोथ नहीं दिख रही है, आप देख लेना यहाँ पर क्या है। तो यहाँ पर लैक्स में 130 लाख रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट पिछले क्वार्टर का था और यहाँ पर 114 लाख का अगर प्रॉफिट अभी के जो दिसंबर के जो क्वार्टर का रिजल्ट है उसमें अनाउंस हुआ है। तो यह और ये बात कर देखिए जनरल मीटिंग कितने बार हो गई, 2014-15 और 2019 को तो जनरल मीटिंग की कोई बात ही दिख रही नहीं आपको, ना 17 की दिख रही ना 18 की दिख रही। और कुछ डिविडेंड के इशू भी नहीं है यहाँ पर, कोई कंपनी ने एक रुपये का भी डिविडेंड किसको दिया भी नहीं, यहाँ पर दिख जाता है हिस्ट्री में। कंपनी डिविडेंड भी नहीं दे रही है और कुछ अच्छा खासा अपना जो बेनिफिट शेयर होल्डर का कर रही नहीं है। यहाँ प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पर किसने गिरवी रखी है क्या, ये भी देख लेते तो यहाँ पर कोई गिरवी नहीं रखी, क्योंकि कंपनी का मार्केट क्या बहुत छोटा है तो कंपनी में गिरवी रखने की कोई बात नहीं आती। यहाँ पर इस बातों के बाद मैं आपको यहाँ पर उस कंपनी के जो सबसे ज़्यादा किसने इन्वेस्ट किया इस कंपनी में उसके बारे में बात करता हूँ। आपको यहाँ पर ये जो बातें बता रहा हूँ वो ध्यान से सुन लेना। आपको यहाँ पर ये Rakesh jhunjhunwala जी का पोर्टफोलियो, तो उन्होंने क्या किया है, जो जितने भी शेयर आपको यहाँ पर उनके शेयर कितने कंपनी में इन्वेस्टेड है वो दिखाता हूँ। आप यहाँ पर देख लेना, ये तीन चार पाँच छः यहाँ पर दिख जाएगा आपको कितने सारी कंपनी, यहाँ पर आप गिन के खुद ही देख लेना। मैं आपको लगा तो यहाँ पर पीडीएफ डाल दूंगा। ये कम से लगभग बीस के आसपास, पंद्रह बीस के आसपास यहाँ पर कंपनीज है। यहाँ पर मैं आपको मोटा मोटा बताता हूँ, पंद्रह बीस कंपनीज है इनके पास अवेलेबल। तो आपको ये जानना चाहिए कंपनी पंद्रह बीस कंपनी में इन्वेस्ट है और उनकी एक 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 कंपनी में आप यहाँ पर क्वांटिटी देख लेना कितनी क्वांटिटीज है, यहाँ पर क्वांटिटी देख लेना कितनी सारी क्वांटिटीज है। और उसके साथ साथ मैं आपको जो अभी इस कंपनी के बारे में बता था prozone मॉल के बारे में, उस कंपनी में भी इनका अच्छा खासा स्टेक है। बट यहाँ पर ये जान लेना इनको ये कंपनी डूबी तो भी उनको कोई फ़र्क गिरेगा नहीं। क्यों? उनके दूसरे कंपनीज मैं यहाँ पर उनको बताता हूँ, उनकी जो सत्तर परसेंट जो इन्वेस्टर होती, सत्तर परसेंट जो इन्वेस्टमेंट होती है ना, वो उनकी फॉल चले गई ना तो भी चलेगा। उनकी जो तीस परसेंट की जो इन्वेस्टमेंट है वो सक्सेसफुल हो गई ना, ये सत्तर परसेंट का जो लॉस है वो पूरा रिकवर कौन कर देगा, तीस परसेंट की जो जो कंपनियों की इन्वेस्ट किया है वो। जिस तरीके से आपने यहाँ पर देखा होगा टाइटन कंपनी में, यहाँ पर आपको आप दिखाता भी देता हूँ, टाइटन कंपनी में उनका स्टेक है कितने करोड़ के देखिए उनके पास शेयर है, फाइव परसेंट का स्टेक उनके पास अवेलेबल है। यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपको, यहाँ पर बार बार दिखाता हूँ, देख लीजिए राउंड करके दिखाता हूँ उनका स्टेक कितना सारा है। तो ये बातें मेजर आप ध्यान रख लेना। उसके साथ साथ मैं आपको यहाँ पर जो बात कर रहा था वो prozone मॉल के बारे में। prozone मॉल किस किसी बड़े इन्वेस्टर ने इसको ख़रीदा है, इसलिए कभी भी आप उनको ब्लाइंडली फॉलो मत करना। उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, उनको हज़ार करोड़ भी उनके लॉस हो गए तो भी उनको कुछ गम नहीं होगा। उसके साथ साथ बट आपको यहाँ पर आपके दस हज़ार भी चले गए तो आपको अच्छा खासा लॉस हो जाएगा। इसलिए कहता हूँ उनको ब्लाइंडली मत फॉलो करना। आपको आपके पैसे बनाने हैं तो आपको ऐसा स्टेबल और अच्छा खासा बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहिए जो चलता है। इनको इतने बिजनेस डूब जाते हैं तो उनको कोई लॉस नहीं होता। आप इनो आप यहाँ पर बोलेंगे सर तुम बात कर रहे हैं कि उनके जो बिजनेस है अच्छे सक्सेसफुल चलते हैं। मैं आपको एक कंपनी के बारे में यहाँ पर बताता हूँ। यहाँ पर आपको यहाँ पर प्रूफ के साथ पहले देख लेना, बाद में स्क्रीन पर आपको उस कंपनी का चार्ट पैट बताता हूँ। जितनी बातें बता रहा हूँ वो सुन लेना, अच्छा खासा आपको नॉलेज मिल जाएगा। यहाँ पर इस कंपनी के बारे में आप सभी ने सुना होगा जो है येस बैंक। येस बैंक के पास, येस बैंक का जो स्टेक है ये Rakesh jhunjhunwala के जी के जो पोर्टफोलियो में अच्छा खासा उनके पास अवेलेबल है। तो उनको जितना भी लॉस हुआ है तो उन्होंने कभी कहा नहीं है कि मुझे लॉस हुआ है, और उन्होंने बार बार कहते हैं कि मेरा को ब्लाइंडली मत फॉलो करना। यहाँ पर देख लेते येस बैंक, येस बैंक का शेयर देख लेना कितने पर चलता था और उन्होंने कितना सारा, यहाँ पर आपको न्यूज़ में भी दिख जाएगा तो कभी देख लेना। अब अस्सी रुपये के लगभग उन्होंने आसपास खरीदा था और ये शेयर चलता था कितने पर देख लेना है। कंपनी कितनी स्ट्रॉन्गेस्ट कंपनी थी, ऑल द टाइम चलती थी, बट इसके जो प्रमोटर है वो अच्छा खासा बिजनेस कर नहीं पाए। देख लेना यहाँ पर तीन सौ के ऊपर चलता था शेयर, देख सकते हैं आप स्क्रीन पर, मैं आपको दिखा भी रहा हूँ। तो इस कंपनी में Rakesh jhunjhunwala के आपको न्यूज़ में भी दिखा था, Rakesh jhunjhunwala का स्टेक बहुत सारा इस कंपनी में अवेलेबल था। यहाँ पर अवेलेबल भी अभी भी है और वो स्टेक उन्होंने बेचे नहीं है, कुछ नहीं। इसलिए कहता हूँ कंपनी कभी भी उनके जो ब्लाइंडली फॉलो मत करना और आपको अच्छा खासा लॉस हो सकता है। तो आपको उनका जो पोर्टफोलियो उनको हमने देख लेना चाहिए कि किस तरह की कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं, किस तरह के बिजनेस में वो चूज़ करते हैं। तो आपने उनको फॉलो कर कर ये लर्निंग पर्पज़ से फॉलो करना चाहिए और उन्होंने कोई भी शेयर परचेस किए तो हमने डायरेक्टली उस कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो ऐसे जो भी आपको शेयर के बारे में और कुछ कंपनी के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट में बताते जाइए, मैं आपको अवेलेबल करते जाऊँगा। Thank you so much, stay bless और पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.